प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के सबसे लंबे सीब्रिज अटल सेतु का उद्गातन किया इनजिनियरिंग का यह चमतकार विश्व स्तर पर बारवे सबसे लंबे समूद्री पुल के रूप में भी शुमार है अटल सेतु को जो चीज अलग करती है वह न केवल इसकी प्रभावशाली लंबाई है बलकि इसका मजबूत निर्माण भी है देश के इतिहास में पहली बार पुल निर्माण में भूकम प्रतिरोधी तक्नीक का इस्तमाल किया गया है जिससे अटल सेतु सबसे लचीली संरचनाओं में से एक बन गया है यह पुल दक्षन मुंबई को नवी मुंबई से जोडने का काम करता है जिससे यात्रा की अवधी बोजिल दो घंटे से घटकर 15-20 मिनट रह जाती है अटल सेतु भारत के धाचागत विकास में एक महत्वपूर्ण प्रगती का प्रतिनिधित्व करता है पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपई के नाम पर रखा गया यह पुल भारतिय इंजिनियरिंग की प्रगती का एक प्रमान है इस पुल को बनाने में 6 साल का समय लगा प्रधान मोधी ने दिसंबर 2016 में इस पुल की आधारशिला रखी थी